हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो चलिए आप सबके लिए लेकर मैं आ गई हूँ एक बार फिर से Flash Season 2 का एपिसोड नंबर 18, जिसकी शुरुआत अर्थ 2 के एक सीन के साथ होती है, जिसमें पास्ट की एक क्लिप दिखाई जाती है। उसमें एक छोटे बच्चे के सामने उसी के पिता उसकी माँ को पहले तो बहुत पीटता है और फिर उसी की माँ को उस बच्चे के सामने ही मार डालता है, जिसके बाद कि उसके पिता को जेल हो जाती है और वो बच्चा जिसका कि नाम हंटर जोलमन है उसे अनाथ आश्रम में डाल दिया जाता है। और इसी के साथ ये सीन कट कर सीन प्रेजेंट में आती है, यानी कि अर्थ 1 पर आती है, जहां बैरी यानी Flash एबॉट थॉन के बताए इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर अपनी स्पीड 4 गुना ज़्यादा बढ़ा चुका है और वो उसी की डेमो अपने दोस्तों को दिखा रहा होता है। और फिर स्टार लैब लौटता है, जहां बैरी की टीम ये देखकर काफ़ी खुश होती है कि अब वे जूम को आसानी से हरा सकते हैं। तब बैरी अपनी टीम से डिस्कस करता है कि मेरे पास स्पीड तो आ गई है जिससे कि जूम को हरा पाए, पर हम जूम को कांटेक्ट कैसे कर पाएंगे, हमने तो वो सारे ब्रिजेज को बंद कर दिया है। अब जिसके बाद कि बैरी ब्रिज खोलने के लिए डॉक्टर हैरिसन से मदद मांगता है। जवाब में डॉक्टर हैरिसन बोलता है, ब्रिज को खोलने में मैं तुम्हारी हेल्प नहीं करूंगा, मैं नहीं चाहता कि जूम एक बार फिर से यहाँ आकर मेरी बेटी या किसी और को भी टॉर्चर करे। यहाँ बैरी डॉक्टर हैरिसन को कन्विंस करने की कोशिश भी करता है, पर वो नहीं मानता है। जिस पर कि अब बैरी सिस्को और कैथलीन से ब्रिज खोलने के लिए डिवाइस बनाने बोलता है, जिस पर अब फौरन ही सिस्को और कैथलीन काम पर लग जाते हैं, पर इससे उन्हें कोई खास सक्सेस नहीं मिल पाती है। जिसके बाद वे तीनों डॉक्टर हैरिसन के पास एक बार फिर जाते हैं और सिस्को के ड्रॉप एंगलर रिवॉर्ब के पावर के बारे में पूछते हैं, क्योंकि जब सिस्को रिवॉर्ब से मिला था उसे रिवॉर्ब ने बताया था कि उसके पास ऐसी शक्तियां मौजूद है जिसके बारे में कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता। तब डॉक्टर हैरिसन आगे उन्हें बताता है रिवर्ब के पास ऐसी शक्तियां हैं जिसके कारण वो मल्टी डायमेंशन को मैनिपुलेट कर सकता है, यानी कि यहाँ पे यूनिवर्स में जितने भी डायमेंशन है वो उसे अपने अनुसार से कंट्रोल कर सकता था। तब बैरी को आइडिया आता है कि अगर वो मल्टी डायमेंशन को अपने अनुसार कंट्रोल कर सकता था, देन वो किसी भी अर्थ से दूसरे अर्थ के लिए भी ब्रिज भी आसानी से खोल सकता है। और साथ ही रिवॉर्ब ने सिस्को को ये भी बताया था कि उसके पास भी सेम रिवॉर्ब जैसी ही पावर है, यानी कि अभी सिस्को भी अपनी पावर से ब्रिज खोल सकता है। जिसके बाद फौरन ही सिस्को ब्रिज को खोलने के लिए कोशिश करने लग जाता है, पर वो इसमें नाकाम हो जाता है। तो ही अब आगे रात के वक्त डॉक्टर हैरिसन जोई के घर उससे मिलने आता है और जोई से बोलता है, मुझे मालूम है बैरी आपकी बात कभी नहीं टालता है, मैं चाहता हूँ कि आप बैरी को ब्रिज खोलने से रोके, इसमें बेहद खतरा है। जवाब में जोई बोलता है, खतरा है, इसके बावजूद भी मेरा बैरी उस मॉन्स्टर जूम को खत्म करना चाहता है ताकि वो कोई और मासूम की जान ना ले पाए, और मुझे लगता है इसमें आपको भी बैरी का साथ देना चाहिए। तो ये अब अगली सुबह जब एक बार फिर से यहाँ सिस्को ब्रिज खोलने की कोशिश कर रहा होता है, तब डॉक्टर हैरिसन आकर सिस्को को इस अर्थ की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल करने वाली एक स्पेशल गॉगल्स की तरह दिखने वाली डिवाइस देता है, जिससे कि सिस्को आसानी से डायमेंशंस को मैनिपुलेट कर सकता है। अब इस गॉगल्स को जैसे ही सिस्को पहनकर ब्रिज खोलने की कोशिश करने लगता है, यहाँ हम देखते हैं ब्रिज खुलने लगती है, पर तभी सिस्को यहाँ अचानक से रुक जाता है और डरा हुआ सा कुछ सोचते हुए यहाँ से चला जाता है। तो ये अब जोय और आयरिस भी स्टार लैब पहुंचते हैं, जहां जब जोय और बैरी आपस में बातें कर रहे होते हैं तो ये आयरिस उन्हें दूर से देख रही होती है और कैथलीन के साथ शेयर करती है कि उसके दिल में बैरी के लिए फीलिंग्स आ रही है। तो ये अब आगे बैरी सिस्को से मिलकर पूछता है आखिर वो इतना डरा हुआ क्यों है। जवाब में सिस्को बताता है कहीं इतनी पावर्स को यूज करते करते मैं रिवर्ब की तरह बुरा इंसान न बन जाऊं, इसी कारण मैं बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ हूँ। जिस पर मुस्कुराता हुआ बैरी बोलता है मुझे देखो, मेरे पास भी तो पावर्स है, क्या मैं तुम्हें बुरा इंसान दिख रहा हूँ? जिस पर कि अब सिस्को बैरी की बातों से कन्विंस होकर वापस से ब्रिज खोलने के लिए तैयार हो जाता है। और अब आगे चूंकि ब्रिज खुलते ही Zoom यहाँ पर पहुंचने वाला था, बैरी कैथलीन के पास जाकर उसे कंफर्टेबल रहने को बोलता है। चूंकि हम सभी जानते हैं फ्रेंड्स, कैथलीन Zoom यानी जे गैरिक से प्यार करती है। जिस पर कैथलीन रोते हुए बोलती है वो जो कोई भी है, Zoom, जे या हंटर जोलोमन है, अब मुझे उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो फ्रेंड्स, हंटर जोलोमन वही शख्स था जिसे जे गैरिक पार्क में अपने ड्रॉप एंगलर के रूप में कैथलीन को पिछले एपिसोड्स में बताया था। और यहाँ साथ ही हंटर जोलोमन की बचपन की एक क्लिप अभी हमने एपिसोड की शुरुआत में भी देखी थी, जिसके बाद यहाँ अब हंटर जोलोमन के नाम सुनते ही डॉक्टर हैरिसन बताता है हंटर जोलोमन तो अर्थ टू पर एक सीरियल किलर का नाम है। अब यहाँ हंटर जोलोमन की तस्वीर देखते ही ये सारे दंग हो जाते हैं क्योंकि ये जे की तरह ही दिख रहा था। तो फ्रेंड्स, आप ज़्यादा यहाँ कंफ्यूज मत होइए। तो कहानी यहाँ जस्ट यू है कि Zoom का ही असली नाम हंटर जोलोमन है, जो कि एक सीरियल किलर है, और जिस ड्रॉप एंगलर को उसने हंटर बोला था दरअसल वो असली वाला अर्थ वन का जे गैरिक था। अब आगे यहाँ डॉक्टर हैरिसन बताता है हंटर ने पूरे तेईस मर्डर किए थे, जिसके बाद कि उसे मेंटल असाइलम में भेज दिया गया था और उसे वहाँ डेली इलेक्ट्रोशॉक थेरेपी दिया जाता था। और जिस दिन अर्थ टू पर पार्टिकल एक्सप्लोजन हुआ था उस वक्त हंटर की वही थेरेपी चल रही थी और शायद उसी पार्टिकल एक्सप्लोजन से निकली डार्क मैटर के कारण हंटर जोलोमन को पावर मिली होगी, जिससे कि वो आज Zoom बन चुका है। अब चूंकि यहाँ सभी को Zoom से रिलेटेड सारी जानकारियाँ मिल चुकी थी, ब्रिज खोलने से पहले वे एक प्लान बनाते हैं कि जैसे ही Zoom अर्थ वन पर आएगा, बैरी उसे अपनी बातों में उलझाते हुए स्टार लैब के बेसमेंट वाले एरिया में लाकर उसे कैद कर लेगा। अब आगे सब वैसा ही होता है जैसा बैरी ने प्लान किया था। ब्रिज खुलते ही Zoom आ जाता है, जिसे बैरी अपने पीछे लाते हुए बातों में उलझाकर Zoom के माता-पिता की तस्वीरें दिखाकर Zoom के पैरों में एक इलेक्ट्रिक डिवाइस लगाकर उसे कैद कर लेता है।
पर Zoom यहाँ अपनी पूरी स्पीड का इस्तेमाल कर बैरी के चंगुल से भाग निकलता है। तो ये अब आगे मायूस होते हुए बैरी जोय और आयरिस के साथ घर लौट जाता है। तो वो देखता है घर की सारी चीज़ें इधर उधर बिखरी पड़ी है और दीवार पर उसके लिए एक मैसेज लिखा होता है कि अगर वैली की जान बचाना चाहते हो तो अपना स्पीड मुझे देना होगा। अब यहाँ चूंकि बैरी अच्छी तरीके से जानता था कि वैली जोय और आयरिस के लिए कितना मायने रखता है, जिसकी जान आज बैरी के कारण खतरे में है। अब यहाँ बैरी सोच विचार कर अपनी स्पीड Zoom को देने के लिए तैयार हो जाता है, जिसके लिए अब आगे वे सभी स्टार लैब में इकट्ठा होते हैं और सिस्को की पावर की मदद से वो Zoom तक बैरी का ये मैसेज पहुंचा देता है, जिसके बाद फौरन ही Zoom वैली को लेकर यहाँ स्टार लैब पहुंच जाता है। क्योंकि वैली यहाँ ये सब देखकर काफ़ी डरा होता है, उसे यहाँ से घर भेज दिया जाता है। जिसके बाद अब डॉक्टर हैरिसन बैरी की स्पीड एक बार फिर से पहले की तरह एक पाइप जैसी बोतल में स्टोर कर देता है, जिसे लेकर ही तुरंत Zoom अपने अंदर इंजेक्ट कर लेता है, जिससे कि वो और भी ज़्यादा अब पावरफुल बन जाता है। अब चूंकि Zoom तो पहले से एक सीरियल किलर था, शक्तियाँ यहाँ मिलने के बाद भी वो बैरी की जान लेने की कोशिश करने लगता है। तब कैथलीन आगे आकर रोते हुए Zoom को बोलती है, अगर तुमने जितने भी वादे आज तक मेरे से की है ना, उसमें थोड़ी सी भी सच्चाई है तो उसके खातिर प्लीज़ बैरी की जान बख्श दो। अब ये सुनते ही Zoom यहाँ रुक जाता है और फिर कैथलीन को लेकर यहाँ से भाग निकलता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। और साथ ही आज वीडियो के लास्ट में मैं यहाँ कुछ बोलना चाहती हूँ अपने उन सब्सक्राइबर को जो मुझे भर भर के आजकल कमेंट्स दे रहे हैं कि दी आप दिन में दो वीडियो बनाओ। तो गाइज़ मैं आप लोग को ये बताना चाहती हूँ कि एक दिन में दो क्या मैं तीन तीन भी वीडियो बना सकती हूँ, पर जो क्लियरिटी और जो ईजी वे में मैं अभी वीडियो दे पा रही हूँ ना, वो शायद नहीं मिल पाएगी, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी के चक्कर में ना अच्छी सी क्वालिटी देना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। यानी कि उस वक्त मैं शायद आपको वो सारे साइंटिफिक टर्म जो भी आते हैं उसे अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी। कारण यही होगा कि मुझे जल्दी जल्दी से बस एपिसोड को किसी तरीके से फिनिश करना होगा। तो गाइज़ मैं इन चीज़ों को अवॉइड करना चाहती हूँ कि बस रैंडमली मैं वीडियो आपको दे दूँ और यूँ ही जिसमें कोई सेंस ही ना बने। और प्लस स्क्रिप्टिंग में तो इतना एफर्ट लगता ही है, साथ ही में एडिटिंग में भी हमारा लगभग टाइम लग जाता है, यानी कि टोटल जो हमारा मेहनत हो जाता है ना, मिलाकर सिक्स टू एट आवर लगभग आ ही जाते हैं। तो गाइज़ अब आप बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए। बस यही कारण है कि मैं एक दिन में एक वीडियो डालती हूँ। बाकी आप खुद सोचो और मुझे कमेंट्स करके बताओ कि अब आप क्या बोलना चाहते हो। और रही बात कमेंट का रिप्लाई का, तो मैं हमेशा आपके कमेंट्स को पढ़ती हूँ, बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करती हूँ। आप जो मुझे कमेंट्स करते हो, मैं मुझे बहुत अच्छा लगता है उन्हें पढ़कर, आई रियली लाइक इट. ठीक है, आप मेरी मेहनत को इतना पसंद करते हो। सो या बस मुझे यही बोलना था। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.